हेलो दोस्तों, स्वागत है सबका मेरे YouTube channel Sachin education hub पर। तो दोस्तों आज आपके लिए फिर से एक नई रिवीजन वीडियो मैं लेकर आया हूं जिसका टॉपिक है Agriculture income. तो दोस्तों एक ही पेज के अंदर आज आपको डिफाइन किया जाएगा कि Agriculture income क्या होता है, इसमें क्या-क्या चीज़ें आती हैं। तो दोस्तों करते हैं स्टार्ट। पाँच छः मिनटों की ये वीडियो में आपको समझ आ जाएगा कि Agriculture income होता क्या है। इसके अलावा अगर आपको और भी कोई नोट्स चाहिए तो वो भी आपको मिल जाएंगे मेरे Telegram चैनल पे, और उसका लिंक आपको पता है डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया है। तो दोस्तों अब सबसे पहले आपके सामने है कि Agriculture income क्या होता है। तो इसे तीन चीज़ों में डिफ़ाइन किया गया है कि कोई भी रेंट या इनकम जो आपको लेटिंग ऑफ लैंड, यानी जो लेटिंग ऑफ लैंड है, यो जो लैंड है वो आपकी एग्रीकल्चर पर्पज़ के लिए भी यूज़ हो रही है, उसमें से आपको कोई रेंट आ रहा हो तो उस इनकम या उस रेंट को क्या कहेंगे, Agriculture income. कोई भी एग्रीकल्चर एक्टिविटी कर रहे हो उसमें से इनकम आ रही है वो भी Agriculture income है। और कोई भी इनकम फार्म बिल्डिंग से, चाहे वो रूरल इन रूरल में है फार्म बिल्डिंग, चाहे वो अर्बन में है, वो क्या कहलाएगी, Agriculture income. अब बात ये है कि नीचे आने से पहले एरो इधर घुमा लो, तो ये एरो क्या कहता है कि कोई भी नर्सरी में अगर आप सीड्स ग्रोन कर रहे हो तो उसकी इनकम भी क्या कहलाएगी, Agriculture income. अब इतने सारी Agriculture income पड़ी है तो ये भी पढ़ना ज़रूरी है कि कौन नहीं कहलाएगा। तो ये आ जाओ यहाँ पे, कोई भी डिविडेंड इनकम जो आप एग्रीकल्चर कंपनी में से ले रहे हो या कोई भी डिविडेंड इनकम जो Agriculture income से एग्रीकल्चर कंपनी से मिल रही है तो वो क्या कहलाएगी, नॉट अ Agriculture income, यानी वो Agriculture income नहीं होगी। ये बहुत बढ़िया पॉइंट है, ये ध्यान में रखना। अब उसके बाद है कि इस साइड पे आ सकते हो कि कोई भी प्रॉफिट जो आपको एग्रीकल्चर लैंड के ऊपर से ट्रांसफ़र करने पर आ रहा है वो भी Agriculture income नहीं कहलाएगा। अब ये जो पॉइंट है ना, इसे आप डबल ट्रिपल जितने स्टार मार सकते हो मार लेना, क्योंकि पार्टनरशिप फर्म अगर एग्रीकल्चर का काम कर रही है, उसे Agriculture income मिल रही है तो वो Agriculture income एग्जाम्प्ट है, यानी वो नहीं है। लेकिन अगर पार्टनरशिप फर्म उस Agriculture income को as a salary to partner, यानी पार्टनर को दे रही है, तो वो इनकम क्या मानी जाएगी, Agriculture income. ये बहुत बढ़िया पॉइंट है, ध्यान से समझ लेना। पार्टनरशिप फर्म अगर काम कर रही है तो उसकी इनकम नहीं है Agriculture income, लेकिन अगर वो सैलरी दे रही है तो वो इनकम क्या मानी जाएगी, Agriculture income. क्लियर हुआ ये पॉइंट। इसके बाद अगर आप कोई ग्रोन कर रहे हो या मैन्युफैक्चर कर रहे हो प्रोडक्ट को, उसके ऊपर इनकम आ रही है तो Agriculture income क्या मानी जाएगी, market value minus cost of cultivation. Easy था पॉइंट, कोई मुश्किल नहीं है इसके अंदर। अब एरो को घुमाएंगे यहाँ से यहाँ तक, तो दोस्तों अगर ये केस नहीं है, यानी मार्केट वैल्यू कई चीज़ों की नहीं होती है, जैसे रबर हो गया, कॉफ़ी या फिर टी, इन तीनों केसेस में अगर आप रबर की बात कर रहे हो तो उस केस में भी मार्केट वैल्यू नहीं होती, या टी के पत्तों की भी मार्केट वैल्यू नहीं होती, तो उस केस में क्या करोगे, Agriculture income और बिजनेस इनकम को आप परसेंटेज के वे में निकालोगे। तो कैसे कैलकुलेशन करनी है आपने कि अगर वो रबर कंपनी है तो Agriculture income का 65% आएगा और बिजनेस इनकम का 35, यानी जितनी इनकम आए होगी उसका आपने 65% निकाल के Agriculture income मानी जाएगी और 35% निकालोगे तो बिजनेस मानी जाएगी। अगर कॉफ़ी का केस है तो कॉफ़ी अगर क्रूड वाली है तो आपका क्या माना जाएगा 75-25, और ग्राउंडेड वाली है तो 60-40 और टी है तो 60-40। तो ये केसेस हैं और ये रूल्स आपको बता दिए गए हैं कि किस रूल के अंदर इसे डिफाइन किया गया है। अब दोस्तों सबसे इंपॉर्टेंट जो पॉइंट है इसके अंदर वो है कि हाउ टू कैलकुलेट पिट, यानी partial integration of the agriculture income. यानी अगर आपने बात करनी है कि Agriculture income अगर आप नॉन Agriculture income के बीच में अलग नहीं कर पा रहे, यानी मिक्स हो चुकी है, तो उस केस में सबसे पहले तो दो कंडीशन पूरी हो जाएं कि जो आपकी नेट Agriculture income है वो आपकी 5000 पर एनम यानी 5000 से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए, मतलब ज़्यादा होनी चाहिए, शुड एक्सीड यानी ज़्यादा ही होनी चाहिए, और नॉन Agriculture income जो है वो आपकी बेसिक एग्जाम्पशन लिमिट से ज़्यादा होनी चाहिए। तो ये दोनों केसेस पूरे होंगे तभी आप पिट निकालोगे, नहीं तो नहीं निकालोगे। और निकालने का तरीका ये है कि पहले आपने क्या करना है, नेट और एनएआई यानी नेट और नॉन एग्रीकल्चर दोनों को ऐड कर देना है, जो आंसर आएगा उसके ऊपर टैक्स लगाना है, ए पॉइंट आ जाएगा। उसके बाद आपने नेट Agriculture income में से बेसिक एग्जाम्पशन लिमिट को ऐड करके कैलकुलेट करना है टैक्स, और दोनों को लेस कर देना है, ए में से बी को माइनस करके क्या हो जाएगा, सी निकल आएगा। उसमें से कुछ सर सरचार्ज हुआ तो वो ऐड कर देना है, नहीं तो अगर आपकी नेट Agriculture income 5 लाख से कम हुई तो रिबेट माइनस कर देना है। उसके बाद सर जो हमारा एक्स्ट्रा जो टैक्स लगता है यानी 4% एच ई सी यानी हेल्थ एंड एजुकेशन सेस, वो आपने लगा देना है। तो बहुत ही छोटी वीडियो थी ये, तो आपके लिए 5 मिनट या 6 मिनट के अंदर आपको बताया भी गया है, यानी ये छोटा सा चार्ट है, यानी इतना बड़ा भी चार्ट नहीं है, बहुत ही छोटा सा है और इजी वे में आपको डिफाइन कर दिया गया कि Agriculture income होता क्या है, कैसे आपने इसमें से कैलकुलेशन करनी है, अगर केसेस अलग हुए तो क्या करना है, यानी मार्केट वैल्यू ना दी गई तो तब क्या करना है, या कब आपने Agriculture income नहीं माननी है। तो सीधी से बात हो गई, क्लियर हो गया है। एक पेज के अंदर आपको पूरा भी दिखा रहा हूँ, तो देख लो, क्लिक कर लो, स्क्रीनशॉट ले लो या खुद बना लो, आपके पास आपको Telegram चैनल में भी मिल जाएगा। आज के लिए इतना ही है दोस्तों, होप सो आपको वीडियो अच्छी लगी है, छोटी सी वीडियो आपको समझ आई है। आज के लिए इतना ही है, thank you very much, have a nice day.